हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to UP Pathshala. मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं मैथ के इस लेक्चर में। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम पढ़ रहे थे ऐकिक नियम। पिछली कक्षा में हमने ऐकिक नियम पढ़ा था और हमने जाना था कि ऐकिक नियम किसे कहते हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस आपके ऐकिक नियम से बनते हैं। कुछ हमने क्वेश्चंस भी किए थे, ठीक है। चलिए उससे आगे कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं और किस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन सकते हैं या फिर बने हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर पहली बात करूं, क्वेश्चन नंबर 1 की बात करूं। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका आज की क्लास का। क्वेश्चन नंबर 1 है, यदि 30 आदमी 200 केजी चावल 10 दिन में खाते हैं, 10 दिन में खाते हैं, तो 10 आदमी 300 केजी चावल कितने दिन में खाएंगे? ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका कि यदि 30 आदमी 200 केजी चावल 10 दिन में खाते हैं तो 10 आदमी 300 केजी चावल कितने दिन में खाएंगे। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है, मैंने बताया था ये क्या दे रखा, M1 दे रखा आपको कितना 30। ये कोई चावल खाने का कार्य हो रहा है, इसका मतलब क्या ये वर्क है। ये क्या दे रखा W1 equals to 200 kg और D1 हमें क्या दिया है, D1 दिया है 10 दिन। ठीक, इतनी बात समझ में आ रही है। उसके बाद नेक्स्ट M2 हमारे पास है 10 और W2 हमारे पास है 300 kg। ठीक, हमें क्या बताना है कितने दिन में करेगा, मतलब D2 हमें बताना है। मैंने सिर्फ आपको एक फॉर्मूला बताया था कि एक ही फॉर्मूले से सिर्फ एक कॉन्सेप्ट से सारे के सारे क्वेश्चन आपके एक एक नियम के होंगे। ठीक है, चाहे कितना ही हार्ड क्वेश्चन बन जाए या कितना ही सिंपल क्वेश्चन बन जाए। ठीक है, क्या बताया था मैंने, जैसे देखो M1 M1 D1 upon W1 equals to M2 D2 upon W2। ठीक, M1 की वैल्यू क्या हमारी 30, D1 की वैल्यू क्या हमारी 10 और W1 क्या हमारा 200 इक्वल्स टू, देखो M2 कितना 10, D2 हमें निकालना है और W2 हमारा कितना है 300। देखो 2 0 से 2 0 कटेंगे, ठीक, 10 से 10 कटेगा, ठीक। अब देखो ये 2 से कितनी बार जाएगा, 15 बार जाएगा, ये 15 तिया 45, तो D2 equals to कितना आ गया हमारा 45 डेज। ठीक है, तो 45 दिन में हमारा ये कार्य होगा। 300 kg चावल जो खाए जाएंगे वो 45 दिन में खाए जाएंगे। I think आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट किस टाइप के क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 है आपकी आज की क्लास का, क्या है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, 10 आदमी 10 दिन में 10 पैंट बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है आज की क्लास का, 10 आदमी 10 दिन में 10 पैंट बनाते हैं, तो 20 पैंट 8 दिन में कितने आदमी बनाएंगे? ठीक है, क्वेश्चन क्या है, 10 आदमी 10 दिन में 10 पैंट बनाते हैं तो 20 पैंट 8 दिन में कितने आदमी बनाएंगे? तो देखते हैं क्या दे रखा है। देखो M1 हमें क्या दे रखा है, 10 दे रखा है, D1 कितना दे रखा है हमें 10 दे रखा है, W1 हमें क्या दे रखा है 10 दे रखा है। पैंट बनाने का कोई कार्य हो रहा है तो ये क्या हो गया W1 हो गया। ठीक है, इसके बाद W2 कितना दे रखा है 20 पैंट बनानी है, D2 कितना दे रखा है 8 दिन, और हमें M2 हमें क्या करना फाइंड करना। फॉर्मूला लगा दो भैया, M1 D1 upon W1 equals to M2 D2 upon W2। क्या क्या दे रखा है M1 10 गुणा 10 अपॉन 10 इक्वल्स टू 20 गुणा 8 बटे, सॉरी ये 20 नहीं, M2 तो हमें निकालना है और W2 हमारा क्या दे रखा है 20। 10 से कितनी बार जाएगा, 2 से 2 बार जाएगा, ठीक, ये 2 से कितनी बार जाएगा 4 बार जाएगा। अब ये 2 से 2 बार कटेगा, ये 2 से 5 बार कटेगा, फिर ये 2 से 5 बार कटेगा, तो M2 हमारा कितना आ गया 5 पंजे 25। ठीक है, तो 25 आदमी 20 पैंट को 8 दिन में बना देंगे। I think आपको समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट और कोई किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं हमारे एग्जाम में, चलिए देखते हैं। ठीक है, मैं बार बार आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूं कि यार अच्छे से नोट्स बनाते चलना। ठीक है, नोट्स बनाओगे तो आपके पास रहेंगे, किसी भी टाइम आप क्या कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए आज की क्वेश्चन क्लास का। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, चार आदमी एक कुएं को, चार आदमी एक कुएं को 21 दिन में खोद देते हैं, तो उसी कुएं को 14 आदमी 14 दिन में, सॉरी 14 दिन में खोदने के लिए कितने आदमियों की आवश्यकता होगी। ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका। क्या क्वेश्चन है? 10 आदमी एक कुएं को 21 दिन में खोद देते हैं, तो उसी कुएं को 14 दिन में खोदने के लिए कितनी आदमियों की आवश्यकता होगी। ठीक है, I think आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। देखो यहाँ पे M1 कितना दे रखा है, M1 दे रखा है 4। ठीक है, D1 कितना दे रखा है, D1 कितना दे रखा है 21। ठीक है, और काम हमारा क्या है, काम हमारा सेम है। ठीक है, तो काम हम नहीं लिखेंगे, एक कुआ है वही काम है, तो काम हम नहीं लिखेंगे। ठीक है, तो और D2 हमें कितना दे रखा है 14, M2 हमसे क्या है पूछ रहा है। ठीक है, फॉर्मूला लगा दो, M1 into D1 equals to M2 into D2। ठीक है, तो क्या आ जाएगा, M1 कितना था 4 गुणा 21 इक्वल्स टू 14 गुणा D2, sorry देखो D2 हमें दे रखा है 14 और M2 हमसे पूछा है कितने आदमियों की आवश्यकता होगी। ठीक है, देखो 7 या 21, 7 दूनी 14, 2 से कितनी बार जाएगा, 2 बार जाएगा, तो M2 equals to कितना जाएगा 6 आदमी। ठीक है, M2 कितना आ गया हमारा 6 आदमी। I think आपको ये समझ में आया होगा अच्छे से। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। देखते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, यदि 15 व्यक्ति किसी कार्य को 20 दिन में करके 20 दिन में करके रुपए 1500 मजदूरी, यदि 15 व्यक्ति किसी कार्य को 20 दिन में करके 1500 रुपये मजदूरी लेते हैं तो 10 व्यक्ति उसी कार्य को 15 दिन में करके कितनी मजदूरी लेंगे, कितनी मजदूरी लेंगे। ठीक है, I think आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। 15 व्यक्ति किसी कार्य को 20 दिन में करके 1500 रुपये लेते हैं, ठीक है, तो 10 व्यक्ति उसी कार्य को 15 दिन में करके कितने रुपए लेंगे। ठीक है, ये मजदूरी से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका। चलिए देखते हैं। M1 क्या गिवन है हमें 15, ठीक है, उसके बाद D1 कितना गिवन है हमें 20, उसके बाद मजदूरी R1 क्या गिवन है हमें 1500, ठीक है। उसके बाद देखते हैं M2 हमारे पास क्या है 10, D2 हमारे पास क्या है 15, R2 हमें क्या करना फाइंड करना। ठीक है, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था M1 D1 upon R1 equals to M2 D2 upon R2। ठीक है, M1 की वैल्यू कितनी है 15, D1 की वैल्यू कितनी है 20 और R1 की वैल्यू कितनी है 1500 इक्वल्स टू M2 की वैल्यू कितनी है 10, D2 की वैल्यू कितनी है 15 और R2 हमें क्या करना फाइंड करना। देखो 10 से कितनी बार जाएगा 20, दो बार जाएगा, 15 से 15 कट जाएगा, ठीक है, और 2 से ये कटेगा 750, ठीक है, 2 से कटेगा 750, तो R2 equals to कितना आ गया हमारा 750 रुपीज। ठीक है, I think आपको समझ में आया होगा कितने रुपए लेंगे। 10 व्यक्ति उसी कार्य को 15 दिन में कार्य करके 750 रुपये लेंगे। ठीक है, I think आपको समझ में आएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है आज की क्लास का। एक मकान की पुताई, एक मकान की पुताई 5 व्यक्ति 8 घंटे रोज काम करके 3 दिन में करते हैं। ठीक है, तो एक व्यक्ति 4 घंटे रोज काम करके उस काम को कितने दिन में करेगा, कितने दिन में करेगा। ठीक है, हमसे ये पूछा है। ठीक, क्या गिवन है, देखो 5 व्यक्ति मतलब M1 given है 5 व्यक्ति, H1 क्या गिवन है 8 घंटे काम करके 3 दिन में करता है, D1 हमें क्या गिवन है 3 दिन। ठीक है, उसके बाद M2 हमें क्या गिवन है एक व्यक्ति, H2 हमें क्या गिवन है 4 घंटे, और उस काम को कितने दिन में करेगा मतलब कि D2 हमसे पूछा है। लगा दो भैया formula, M1 D1 H1, MDH बताया था मैंने, MDH मसाले याद रखना। ठीक है, इक्वल्स टू M2 D2 H2। ठीक है, M1 कितना था 5, D1 3, H1 8, M2 1, D2 हमें निकालना है, और H2 हमारा कितना 4, 4 से कितनी बार जाएगा 2 बार जाएगा, तो D2 equals to कितना आ गया हमारा 5 3 15 दूनी 30। ठीक है, 30 दिन में करेगा एक व्यक्ति 4 घंटे काम करके उस मकान की पुताई 30 दिन में करेगा एक व्यक्ति 4 घंटे रोज काम करके। ठीक है, I think आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन किस टाइप से बन सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6 है, 10 आदमी एक दीवार को बनाने में 5 दिन लेते हैं। 10 आदमी एक दीवार को बनाने में 5 दिन लेते हैं, ठीक है। 10 आदमी एक दीवार को बनाने में 5 दिन लेते हैं, तो उसी काम को 3 दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमियों की जरूरत होगी? कितने आदमियों की जरूरत होगी? ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा कि 10 आदमी एक दीवार को 5 दिन बनाने में 5 दिन लेते हैं, तो उसी काम को 3 दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमियों की जरूरत होगी? ठीक है, कितना दिया है, M1 दिया है हमें कितना, 10 आदमी कितने दिन लेते हैं, D1 हमें दे रखा है 5 दिन। उसके बाद हमें दे रहा है उसी काम को 3 दिन में, D2 हमें दिया है 3 दिन, पूरा करने के लिए कितनी आदमियों की जरूरत होगी, हमें M2 हमें निकालना है। लगा दो M1 D1 equals to M2 D2, ठीक है। M1 कितना है 10, D1 5, M2 निकालना है और D2 हमें कितना गिवन है 3, ठीक है। देखो कितना हो गया ये 50/3 बराबर M2, ठीक है। तो कितने आदमियों की जरूरत होगी हमें, 50/3 आदमियों की जरूरत होगी, ठीक है। I think आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही होगी और क्वेश्चंस भी आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबा दें। मिलता हूं अगली वीडियो में इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।